एक छोटे से गाव में श्यामू नाम का एक महनती और इमानदार किसान रहता था वह अपनी कड़ी महनत के कारण पूरे गाव में प्रसिद्ध था श्यामू का जीवन सरल था, खेतों में काम करता, अपने परिवार का पालन पोशन करता और अपनी फसल से जीवन यापन करता लेकिन एक दिन अचानक गाव में सब कुछ बदल गया श्यामू मैंने सुना है कि राजा ने ब्याज बढ़ाने का आदेश दिया है अब हम कैसे अपना कर्ज चुकाएंगे, हमारे पास तो पहले से ही बहुत कम है खबराओ मत, हम मेहनत करेंगे, जैसे अब तक करते आये हैं, हमें ईश्वर पर भरोसा रखना होगा राजा चाहे जितनी भी कठिनाई खड़ी करे हम हार नहीं मानेंगे यह बात तो ठीक है श्यामू, लेकिन हमारा गुजर बसर तो सिर्फ खेती से ही होता है अगर हम उसमें भी राजा को ब्याज देंगे, तो हमारे पास तो कुछ भी नहीं बचेगा, हमारे बच्चे तो भूखे मर जाएंगे गाउं में तनाव तब और बढ़ गया, जब राजा ने अपने सेनापती के साथ दरबार में किसानों पर नया फर्मान जारी किया अब समय आ गया है कि सभी किसानों से कर्ज वसूल किया जाए, ब्याज और बढ़ा दिया जाए ताकि हमारे खजाने में धन आए, जो भी किसान चुकाने में विफल हो, उसे सजा दी जाएगी जी महराज, मैं ततकाल यह आदेश सभी किसानों तक पहुचा दूँगा अब हम क्या करेंगे? राजा ने ब्याज और बढ़ा दिया है, हमारे पास पहले से ही खाने के लिए बहुत कम है, अब कर्ज कैसे चुकाएंगे? हम सब बरबाद हो जाएंगे, राजा बहुत कठोर है, अगर हम कर्ज नहीं चुकाएंगे, तो वह हमें सजा देगा भायों, हम हार मानने के लिए पैदा नहीं हुए हैं, यह सच है कि मुश्किलें बड़ी हैं, लेकिन अगर हम मिलकर काम करें, तो कोई भी बाधा हमें रोक नहीं सकती, मैं राजा से मिलने जाओंगा और उसे सबक सिखाओंगा श्यामू, राजा को चुनौती देना आसान नहीं है, वह बहुत शक्तिशाली है, क्या तुम सच में ये कर पाओगे? हाँ, ये बात तुम ठीक कह रहे हो, भाई राजा को चुनौती देना कोई आसान बात नहीं है, अगर उसे पता चला कि हम ऐसी तयारी कर रहे हैं, तो वह हम सब को जेल में डलवा देगा, और फिर हमारी बीवी बच्चे भूखे मर जाएंगे, हमें जो भी कदम उठाना होगा, सोच समझ कर उठना होगा, अगर हम सब मिलकर मेहनत करें और सही रास्ता अपनाएं, तो कुछ भी असंभव नहीं है, मैं राजा को दिखाऊंगा कि किसान केवल मेहनत करने वाले नहीं, बलकि बुद्धिमान और साहसी भी होते हैं, श्यामू ने अपनी कड़ी मेहन हार मानने का नाम नहीं लिया, उसने दिन रात खेतों में काम करना शुरू कर दिया, ताकि वह राजा का कर्ज चुका सके और गाम वालों को प्रेरित कर सके, उसकी पतनी भी उसे हर कदम पर समर्थन देती थी, तुम हार मत मानना शामू, मैं जानती हूँ कि तुम जो ठान देते हो, उसे पूरा करके दिखाते हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हारी बात सही है, महनत का फल हमें जरूर मिलेगा, यह हमारी आखिरी परीक्षा है और मैं इसे पास करूँगा, मुझे पता है कि तुम हार मानने वालों में से नहीं हो, अगर तुम एक बात को महनत से सब कुछ हो सकता है, और राजा को हम अच्छा सबक सिखाएंगे। हम सब मिलकर राजा को बताएंगे कि किसान कमजोर नहीं होते, हाँ, अब हम भी कड़ी महनत करेंगे और राजा के खिलाफ खड़े होंगे, हमारी महनत ही हमारी ताकत है, भाईयों हम सब मिलकर अगर डट जाएंगे तो कोई भी हमें नहीं रोक सकता, हमारी एक चुटता ही ह ये बात तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो श्यामू, अगर हम सब मिल जाएं, तो हमें कोई भी नहीं रोक सकता, अब तुमने हमारे अंदर और हिम्मत ला दिये, अब हम डट कर महनत करेंगे तुम्हारे साथ, और राजा को दिखलाएंगे कि एक जुट में कितनी ताकत है, कड़ी महनत और फसल की सफलता के बाद श्यामू ने निर्णय लिया, कि अब समय आ गया है, राजा से सामना करने का वह सीधे महल में गया और राजा से मिलने की गुहार लगाई, अरे, यह तो श्यामू है, गाम का एक और किसान, तुम यहां क्या करने आये हो, क्या तुम भी अपना कर्ज चुकाने में असमर्थ हो? महराज, मैं यहां कर्ज की बात करने नहीं, बलकि आपको यह दिखाने आया हूँ, कि आपकी नीतियां किसानों को कमजोर नहीं कर सकती, हम किसान मेहनत से अपना जीवन जीते हैं, और अब हम आपकी ज्यादतियों के खिलाफ खड़े होंगे, तुम्हें लगता है कि तुम म नयाय करें, आपने हम गरीबों की महनत को ललकार है, अब हम सब किसाब को बता देंगे, अगर हम एक जोट हो जाए तो हम सब कुछ कर सकते हैं, श्यामू बिना डरे राजा के सामने खड़ा रहा, उसकी आवाज में सच्चाई और साहस था, जिससे राजा हिल गया, आप रा असी हो, श्यामू, लेकिन क्या तुम सच में सोचते हो, कि तुम्हारी बातों का मुझ पर असर होगा, श्यामू की द्रिड़ता और साहस ने राजा के मन में हलचल पैदा कर दी, राजा जो अब तक अपने आदेशों को ही अंतिम मानता था, अचानक सोच में पड़ गया, उसके दर्बार में सन्नाटा चा गया, श्यामू की आँखों में एक चमक थी, जो उसकी सच्चाई और न्याय की लड़ाई को दर्शा रही थी, तुम्हारी बातें मुझे सोचने पर मजबूर कर रही हैं, श्यामू, लेकिन मैं अभी भी यह नहीं समझ पा रहा, कि तुम क्या साबित करना चाहते हो, तुम्हें पता है, यह देश मेरे शासन में है, और जो मैं कहता हूँ, वही कानून है, महाराज, हम किसान आपकी प्रजा है, हम आपकी रियासत को अन्न देते हैं, अगर आप हमें कुचलते रहेंगे, तो यह धरती बंजर हो जाएगी, हम किसानों को अपने मेहनत का फल मिलना चाहिए, नकि अतिरिक्त ब्याज का बोज, लेकिन मेरे खजाने को भी भरना जरूरी है, श्यामू, अगर किसानों से टैक्स और ब्याज नहीं लूँगा, तो राज्य का संचालन कैसे होगा? महराज, किसानों से लिया गया टैक्स उचित होना चाहिए, अगर आप हमसे हमारी मेहनत का फल ही छीन लेंगे, तो हम कैसे जिएंगे? अगर किसान खुश होंगे, तो राज्य खुशाहाल होगा, किसानों की भलाई में ही राजा की भलाई है, यह बात तो तुम्हारी ठीक है, श्यामू, लेकिन हम राजा है, अगर हम ऐसा नहीं करेंगे, तो हमारा राजा होने का क्या फाइदा? हमें तुमसे ब्याज लेना ही होगा, और तुमसे नहीं, हमने सभी गाम वालों से यह कहा है, तो तुम इकला ही क्यों आए हो? राजा गहरे विचारों में डूब गया, उसने अपने सेना पती और मंत्रियों को बुलाया, ताकि वे इस मुद्दे पर चर्चा कर सकें. दर्बार में मन्थन शुरू हुआ, हर कोई श्यामू की बातें सुनकर हैरान था. महराज, श्यामू की बातें वाजिब हैं, अगर हम किसानों से अतिरिक्त ब्याज वसूलते रहेंगे, तो वे भूखे मर जाएंगे, हमें इस बारे में सोचना होगा. सही कहा महराज, श्यामू ने हमें एक आईना दिखाया है, हमें राज्य की भलाई के लिए किसानों के हितों का भी ध्यान रखना होगा. अगर हम किसानों से अधिक टैक्स और ब्याज वसूलते रहेंगे, तो वे विद्रोह कर सकते हैं, लेकिन खजाना भरना भी जरूरी है, महराज, क्यों न हम किसानों के साथ एक समझोता करें, उनके उत्पाद का उचित मूल्य तै किया जाए, और ब्याज दर को थोड़ा कम कर दिया जाए, ताकि वे राहत महसूस करें, इस से राज्य भी खुशहाल रहेगा, राजा ने आखिरकार निर्ने लिया, उसने श्यामू और गाव के अन्ने किसानों के लिए ब्याज कम करने और टैक्स की दरों में भी छूट देने का आदेश जारी किया, किसानों में महाराज, ये आपकी महानता है कि आपने हमारी बात सुनी और सही निर्ने लिया, अब हमारे खेतों में खुशहाली लोटेगी और हम आपके राज्य को और सम्रिद्ध बनाएंगे श्यामू की जीत के बाद गाव में उत्सव का माहौल बन गया, सभी किसान अब खुशी-खुशी अपने खेतों में काम करने लगे, राजा के साथ उनकी नई समझने गाव की तस्वीर ही बदल दी, श्यामू गाव के हीरो बन गये श्यामू तुमने हमारा जीवन बदल दिया, अगर तुम नहीं होते तो हम राजा के अत्याचारों के नीचे दबे रहते हैं अब हम अपनी मेहनत का पूरा फल पाएंगे, श्यामू तुमने हमें दिखा दिया कि एक आदमी भी बदलाव ला सकता है श्यामू अगर तुम नहीं होते तो हमारा पता नहीं क्या होता हम तो अधिक ब्याज में ही रह जाते और हमारी बीवी बच्चे भूखे मर जाते यह तो अच्छा हुआ कि तुम जैसा महान किसान हमारे गाव में है तो हमें कोई चिंता की जरूरत नहीं ऐसे कई राजाओं पर तुम इकले ही भारी हो श्यामू भाईयों यह हमारी एक चुट्टा की जीत है अगर हम सब मिलकर अपने हक के लिए खड़े होंगे तो कोई भी हमें दबा नहीं सकते श्यामू की महनत साहस और राजा को सबक सिखाने की कहानी ने गाव में एक नई उम्मीद जगाई इस कहानी से यह सीख मिलती है कि कभी भी अन्याय के सामने जुकना नहीं चाहिए एक छोटे से गाव में एक दिन बाबा का आग्मन हुआ बाबा एक जाने माने संत थे जिनके बारे में कहा जाता था कि उनके पास दिव्य शक्तियाओं है बाबा के आगमन से गाव में एक अलग ही उत्साह था बाबा जी आ रहे हैं, सुना है उनके पास बड़ी शक्तियाओं है जो उनके पास जाता है उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती है अगर सच में बाबा के पास शक्तियाओं है, तो मैं भी उनसे कुछ मांगूंगी अगर पहले देखूं तो सही, ये बाबा आखिर है कौन? सीता, जो एक जिद्धी और नटखट लड़की थी, बाबा के बारे में उत्सुक होती है और तय करती है कि वह बाबा को किसी तरह परेशान करेगी बाबा का ठिकाना जहां लोग उनसे मिलने आते हैं सीता ने ठान लिया था कि वह बाबा का मजाग बनाएगी, वह चुपचाप बाबा के पास पहुँची और तरह तरह के सवाल करने लगी बाबा, आप सच में चमतकार कर सकते हैं, अगर कर सकते हैं, तो मुझे उड़ती हुई चिड़िया पकड़ कर दिखाओ बेटी, चमतकार हमारे अंदर नहीं, हमारे करमों में होते हैं लेकिन सीता नहीं मानी, वह बार बार बाबा को तंग करती रही धीरे धीरे, बाबा ने महसूस किया कि सीता का यह व्यवहार अशिष्टिता की ओर बढ़ रहा है सीता की शरारतें बढ़ती ही जा रही थी बाबा ने बार बार उसे समझाया मगर वह अपनी हरकतों से बाज नहीं आई बाबा आप तो सिर्फ दिखावा करते हैं मुझे तो आप में कोई शक्ती नहीं दिखती बेटी तुम्हारी इस अशिष्टता के कारण तुम्हें शराब देता हूँ मैं तुम्हें शराब देता हूँ जो तुम्हारे जीवन में दुख और परिशानी लाएगी जब तक तुम माफी नहीं मांगोगी तुम्हें कभी शान्ती नहीं मिलेगी अरे ऐसे शराब मैं बहुत देखे हैं, आप तो मुझे ढोंगी लग रहे हैं, जो उल्टी सीधी बातें करके मुझे डरने की कोशिश कर रहे हैं, अरे ये तो भोले गाउं वाले हैं, जो तुम्हारी बातें समझ चुके हैं, लेकिन मेरी समझ में नहीं आती, तो मैं आपको नहीं मानती, मूर्ख लड़की, तूने हमारा दिल दुखाया है, अब हमारा शराब तुछ पर से नहीं हटेगा, अगर तू माफी मांगने आएगी, तो ही मैं अपना शराब फटाऊंगा, वरना तो तेरी जिन्दगी में दुख और मुसीबतें ही रहेंगी, बाबा के शर तो बाबा से माफी मांग सके, आखिरकार सीता ने महसूस किया, कि उसे अपनी गलतियों का पश्चा ताप करना चाहिए, वह बाबा के पास जाने का निश्चे करती है, मैंने बहुत बड़ी गलती की है, मुझे बाबा से माफी मांगनी चाहिए, शायद तभी मेरी परेशा बेटी, बाबा महान है, अगर तुम सच्चे दिल से माफी मांगोगी, तो वह जरूर माफ कर देंगे, ठीक है मा, अगर आप बोलते हो, तो मैं बाबा के पास जाऊंगी, और उनसे सच्चे दिल से माफी मांगोगी, सीता बाबा के पास गई और उनके चरणों में गिरकर मा जीवन में हमें हमेशा विनम्र और दूसरों का सम्मान करना चाहिए। माफी मांगने से ही तुम्हें मुक्ति मिलेगी। बाबा ने सीता को माफ कर दिया और उसे एक महत्वपूर्ण शिक्षा दी। बेटी कभी भी किसी का मजाग नहीं उड़ाना चाहिए। हमेशा अपने बड़ों की इस्जत करनी चाहिए। अगर तुम ऐसा गरोगी तो मेरा आशीरवाद तुम्हारे साथ रहेगा और तुम्हें कभी भी किसी चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस तुम किसी का भी पाकमत बनाना, हर किसी की इस्जत करना। बाबा, आपने मुझे सिखा दिया कि हमेशा आपने बड़ों की इस्जत करनी चाहिए। मैं आपकी बात मानूंगी और रात से सब की इस्जत करूंगी। आपकी वज़े से ही मुझे एक नई दिशा मिली है। मैं आपका एहसान क्या सीख मिलती है कभी भी किसी का मजाग नहीं बनना चाहिए चाहे कोई भी हो हमेशा उसे हंस खेल कर बात करनी चाहिए अगर किसी को उल्टा सीधा बोलोगे तो वह कुछ ना कुछ शराब से ही देगा इसमारे किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए अगर वीडियो अच्छ किसी क्टाइब सुखाना चाहिए यार कोई नहीं लिए किसी का नहीं है व्हाज ँखाना चाहिए नहीं जए वें उन्ग दूएगर नहीं